3D printing Ek Nayi Kranti इन prototyping और construction. 3D printing technology ने आजकल इनोवेशन के नए दरवाजे खोल दिए हैं, खास करके rapid prototyping और construction के field में। यह टेक्निक एक डिजिटल डिजाइन को फिजिकल ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करने का काम करती है, जिससे time और cost दोनों बचती हैं। पहले जो चीजें बनाने में हफ्तों लग जाते थे, अब वो कुछ घंटों में बनाए जा सकते हैं। इस वजह से इंडस्ट्रीज में एफिशिएंसी काफी बढ़ गई है। Rapid prototyping में 3D printing का यूज बहुत कॉमन हो गया है। जैसे ही किसी प्रोडक्ट का डिजाइन रेडी होता है, 3D printer use करके उसका एक सैंपल बना दिया जाता है। इससे डिजाइनर्स और इंजीनियर्स को अपना प्रोडक्ट जल्दी से टेस्ट करने का मौका मिलता है और अगर कोई फ्लॉ हो तो उससे जल्दी से करेक्ट किया जा सकता है। पहले ट्रेडिशनल मेथड्स में ये प्रोसेस काफी स्लो होती थी, लेकिन अब 3D printing से ये काम इंस्टेंट हो रहा है। construction इंडस्ट्री में भी 3D printing का यूज तेजी से बढ़ रहा है। ट्रेडिशनल मेथड्स में जहां कई सालों तक एक बिल्डिंग बनने में लगते हैं, वहीं 3D प्रिंटर्स के थ्रू सिर्फ कुछ महीने या दिन लगते हैं। इसके अलावा advanced materials जैसे कि SelfHealingConcrete उनका इस्तेमाल durability के नए standard set कर रहा है। SelfHealingConcrete एक ऐसी technology है जो अपनी क्रैक्स को खुद से रिपेयर कर लेती है, जिससे बिल्डिंग्स और इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा दिन तक टिक सकते हैं। ये दोनों technologies 3D printing और advanced materials construction और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में Ek Nayi Kranti ला रहे हैं। आने वाले वक्त में हम और भी एडवांसमेंट्स देखने की उम्मीद कर सकते हैं, जिससे डिजाइन्स और कंस्ट्रक्शंस और भी ज्यादा efficient, ड्यूरेबल और cost इफेक्टिव हो जाएंगे।